असलाम अलेकुम डियर स्टुडेंट्स, माइ नेम इस मुहम्मद दाउद, S और P ब्लक एलेमेंट्स को हमने स्टार्ट किया हुआ था, पिछली वीडियो में हमने पिरियाडिक टेबल से रिलेक्टिड कुछ जेनल पॉइंट्स आपके साथ शेर की थी, आज की वीडियो में हम तर्ड पिरियर्ड एलेमेंट्स के एलेक्ट्रानिक स्ट्रक्चर और इसके जो ट्रेंड्स हैं तर्ड पिरियर्ड एलेमेंट्स के एटॉमिक रेडियाई में वो आज हम डिसकस करेंगे, So let's start, third period जो elements है उसका जो valence shell होता है वो third होता है जिस तरह पिछली वीडियो में हमने discuss किया था कि group number हमें बताता है कि कितने shell होंगे पहले period number तो पहले period में हमारे पास एक shell दूसरे में दो तो third period में तीन ही होंगे third period में जो पहला element है वो है sodium पर इसके बाद magnesium पर aluminium पर silicon, phosphorus, sulfur, chlorine और last में आरगान आ जाता है atomic number इसका कुछ यू है 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 same ही shell में जैसे हम across the period जाते हैं electron जो है वो aid होते जाते हैं इसमें याद रखने की बात यह है कि sodium, magnesium और aluminium जो है वो metals है silicon, semi metal या metallide है अगर्चे इसको अक्सर हम non metals की category में ही रखते हैं पास्पोरस और सल पर भी non metal है आरगान जो है zero group से तालुक रखता है और यह noble element है electronic structure पर इसके आते हैं electronic structure से मुराद है कि इसके electrons की distribution किस तरह हुई है जिस तरह हम electronic configuration करते है sodium 11 है इसके electronic configuration neon 3s1 है चुमके neon के electronic configuration वो 1s2, 2s2, 2p6, total इसमें 10 electrons मुझूद है इस हुझा से 10 के बाद जितने भी आते हैं उससे पहले हम neon का लिखते हैं तो neon के 10 हो गए और पिर जो 11 electron है वो 3s में चला जाता है similarly magnesium में 12 electrons हैं तो neon 3s2, aluminium 3s2, neon 3s2, 3p1 चुमके इसमें 2 आते हैं तो उसके बाद definitely वो पी में जाएगा silicon का neon 3s2, 3p2 and so on पासपोरस का I hope इन चीजों को आप समझ रहे होंगे electronic configuration से related जो है ETA में आपके MCQ किस तरह आप expect कर सकते हो इससे related आपको इस तरह MCQ आ सकता है कि electronic configuration आप chlorine आपको option दिये गए होंगे इसके लिए जरूरी ये है कि chlorine का atomic number जो है वो आपको पता हो या पिर argon का पूछते हैं नियान का पूछते हैं similarly valency electrons in phosphorus इस तरह का question आप से पूचा जा सकता है valency electron का मतलब होता है जो valence shell में electrons होते हैं जो ultimate shell होता है for example phosphorus का जो valence shell है वो third है और इसमें S में 2 और P में 3 तो total इसमें 5 electron है valency electron chlorine का भी पूछ सकते हैं जिसमें 7 है argon में जो है वो 8 हैं तो इस तरह की question आप expect कर सकते हो valence shell जिस तरह आप जानते हैं this is the outermost shell या इसको हम ultimate shell भी बोलते हैं इससे related जो है एक और terminology आम तोर पर penultimate shell जो valence shell के पीछे जो shell होता है तो penultimate shell के बारे में आप से question पूचा जा सकता है for example आप से पूचे के chlorine का penultimate shell कौन सा है तो chlorine का second last shell जो है वो 2 है क्योंकि इसका valence shell 3 है तो penultimate shell definitely वो 2 हो जाएगा इसके इलबा anti-penultimate shell जो penultimate shell से नीचे जो shell हो उसको anti-penultimate shell कहते है for example आप से कोई पूचे के silicon का anti-penultimate shell कौन सा है तो silicon का valence shell 3 हो गया penultimate इसका second last वो 2 हो गया और anti-penultimate वो 1 हो गया एक और important चीज़ मैंने यहाँ पर लिखी है जो आप से ETA में से MCQs वो पूचे जा सकते है वो है core electrons जितने भी valence shell में electrons होते हैं उसको हम valence shell electrons बोलते हैं लेकिन valence shell के अंदर जितने भी सारे वो shells होते हैं उनमें complete जितने भी electrons होते हैं उनको हम core electrons बोलते हैं फार एक्जामपल aluminium जो है इसके valence shell electron 3 है और core electron इसके 10 है तो इसी तरह simple चीज़े आप expect कर सकते हो now let's move on to our next topic that is trends of period third elements in atomic radii पहले तो हम यह जाने के atomic radii क्या चीज़े atomic radii is actually the measure of size of atoms atoms के size का measure है लेकिन जिस तरह हमें पता है के their atoms have no fixed boundary कोई भी atom जो है उसमें उसमें जो है कोई fix इसकी boundary नहीं होती second chapter में हम quantum theory और quantum mechanics के अवाले से कुछ introductory चीज़े पढ़ेंगे जहाँ पर आपको पता चल जाएगा लेकिन atomic radii के trend को discuss करने से पहले हमें जानना चाहिए कि atomic radii कौन-कौन से हो सकते है कोईलेंट radii भी हो सकता है metallic भी हो सकता है wonder walls भी हो सकता है इसके इलावा जो ionic radii आम तोर पर इसको inter-ionic distance भी बोलते हैं लेकिन उसको हम यहाँ पर discuss नहीं करते हैं कोईलेंट radii is half of the distance between the nuclei radii आप two same atoms which are bonded through covalent bond for example दो atoms है उन वो एक दूसरे के साथ लेकिन same atoms है इस तरह नहीं है कि hydrogen और chlorine bonded है नहीं क्लोरीन और chlorine अगर covalent bond के through bonded है उनके nuclei के दरमयान जो half distance है उसको आप two पर divide करते हूँ उसका covalent radii कहलाता है इस तरह metallic जो cluster होता है जो crystal lattice होता है उसमें metal atoms के दरमयान जो half of the distance between the nuclei उनके nuclei के दरमयान जो distance होता है उसको हम metallic radii बोलते हैं एक और important चीज वंडर्वाल्स radii यहाँ पर जरूरी है क्यूंकि हम trends को explain कर रहे हैं और आरगान की वंडर्वाल्स radii है इसको हम कुछ इस तरह define करते हैं कि half of the distance between the closest for top two atoms of an element which are not chemically bonded through ionic or covalent bond for example noble gases है helium है neon, argon, xenon, krepton यह gases है अब चुंकि यह monoatomic molecules है और इनके दरमयान कोई जो है bond नहीं होता जिस तरह हम covalent या ionic bond की बात करते हैं या metallic bond की बात करते हैं तो उनके दरमयान जो forces होते हैं इंतहाई weak undervals forces जो है वो operative होते हैं अब इनके दरमयान जो distance होगा वो closest part इसलिए लिखा गया है यहां पर चुंकि जो जो dispersion होती है electronic dispersion तो वहाँ पर exact हम मालूम नहीं कर सकते तो उसको हम बोलते हैं wonder walls radii अब आते हैं अपने topic पर के atomic radii का trend जो है वो क्या है third period elements में जिस तरह हमने discuss किया third period में sodium magnesium aluminium silicon phosphorus sulfur chlorine और argon है तो general trend यह है कि atomic radii across the period जब हम जाते हैं from left to right atomic radii जो है वो decrease होता है due to the increase in nuclear charge nuclear charge increase होता है अब nuclear charge क्यों increase होता है due to the successive addition of protons in the nucleus यहाँ पर sodium में 11 proton है atomic number 11 magnesium में same shell में तरी shell इसमें भी है इसमें भी है चुंकि same period है pair proton add हुआ उसी shell में pair proton add हुआ sorry nucleus में pair proton add हुआ pair and so on तो nuclear charge बढ़ता है जिस तरह nuclear charge बढ़ता है तो nuclear charge बढ़ने की वजा से क्या हो रहा है atomic radii है जो है वो decrease हो रहा है electron पर इसके attraction ज्यादा है जिसकी वर्जाए से size decrease हो रहा है तो इस हो जासे हम कहते हैं के general trend यही है यहाँ पर sodium magnesium और aluminium चुंकि इस तरह इससे पहले हमने discuss किया इस मेटल्स तो इसको हम लेंगे metallic radii के category में silicon phosphorus sulfur chlorine को कोवलेंट और argon को हम लेंगे wonderwalls radii के category में लेकिन across the period general trend से यहाँ पर एक exception है कि across the period जब हम जाते हैं तो sodium से chlorine तक तो size वो decrease हो रहा है लेकिन argon का size वो ज्यादा होता है अगर्चे यह कम होना चाहिए अगर हम general trend को देगे तो इसकी reason है यहाँ पर मैंने लेका है कि coelent and metallic radii are measured in strictly bonded conditions and can't be compared with wonderwalls radii अब coelent और metallic radii जो है उसको हम strictly bonded condition में measure करते हैं मतलब coelent bond होता है metallic bond होता है और वो strong forces है strong forces के through यह bonded है तो उनके radii जो है उसका atom जो है उसका size कम होगा जबके wonderwalls radii के पर जो भी atoms एक दूसरे के साथ bonded हो उनका size वो definitely larger आएगा due to weak forces तो इसलिए wonderwalls radii are larger due to weak forces दूसरे रीजन यह है कि जुके electrons aid हो रहे है और आरगान का जो octet है वो complete है मतलब यह है कि इसमें electrons जो है वो shells में वो complete है अब electron complete होने की वजह से इसमें electronic transition नहीं हो पा रही क्योंकि shells में तो electron complete है इस वजह से जो outer shell में जो electrons है उनमें repulsion होता है इस repulsion की वजह से इसका size जो है वो increase हो रहा है इसमें आपने यही बाते याद से रखनी है कि sodium magnesium aluminum के लिए metallic radii हम consider करेंगे या पिर ionic radii या इंटर ionic distance भी आप ले सकते है सिलिकान पासपोरोस क्लोरीन के लिए कोवेलेंट और और आरगान के लिए वंडरवाल्स radii I hope you understand all these things next lecture में हम तूसरे topic पर जाएंगे stay tuned thank you very much